जय हिंद मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों, मैं राहुल एक बार फिर से आप सभी का अनअकैडमी पर स्वागत करता हूं। तो जितने मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स आ चुके हैं, एक बार जल्दी से कॉपी और पेन लेकर बैठ जाइए, क्योंकि आज की क्लास और आज के क्वेश्चंस तो बहुत ही गजब है, बहुत मजा आ जाएगा, आनंद एकदम गजब। तो जल्दी से आ जाइए अगर आप आनंद उठाना चाहते हो, ठीक है। और वैसे आप ऐसे चीते हो जो पढ़कर भी आनंद ले सकते हो और वही जीवन में सफल है, ठीक है। जिसको पढ़ाई में जिस दिन आनंद आने लग जाए वही बच्चा एकदम अपने रास्ते पर सही जा रहा है और आप हो वो, ठीक है। मैं मेरे भाई बिल्कुल बढ़िया हूँ, आप सब बताइए। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। आ जाओ। ये कैसे हमारा कुकू कर रहा है, इसे बेचारे को शांत करा जाए पहले। <clears throat> लीजिए तो स्टार्ट करें। एक सेकंड को, शक्तिमान ही गंगाधर है, आ जाइए। हाँ भाई देखो यार, सबसे पहले आगे चलते हैं जल्दी से, समय को बर्बाद ना करते हुए। अरे यार इतने तार कैसे डाल रहे हैं इन्होंने। लीजिए आगे चलते हैं। अ, दे दीजिए एक बार, दे दीजिए, हाँ यहाँ रख दीजिए इसे, थैंक यू। देखो यार आप देखिए जितने भी, अब मैं ये छोटी सी बात है, टॉप एजुकेटर्स के टॉप बैचेस लेना चाहो तो अनअकैडमी के ऐप पर चल रहे हैं, आप इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। ये प्राइस पहले रहेगा सभी का, चाहे एसएससी, बैंक, रेलवे, एमपीएससी, किसी भी चीज़ की आप तैयारी करना चाहो, पहले ये प्राइस रहेगा। जैसे राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करोगे, जैसे किसी आपका दोस्त है नीट की तैयारी करा, कोई आईटी करा, कोई किसी चीज़ की, कोई ट्वेल्थ का बच्चा आईटी की तैयारी करना चाहता है ना, आप उसे बताओ, तो आप उसे बताओ मेरे भाई राहुल हंड्रेड कोड का यूज़ करो, और कोड यूज़ करते ही आपको इस प्राइस में पूरा का पूरा कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। आ जाइए। और आपको एक बात ये बताइए, तेजस एक्सप्रेस ये बैच आ चुका है, एक या दो दिन ही हुए लॉन्च हुए, तो आप इसमें जुड़ सकते हो राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करके। कहाँ से और कैसे जुड़ना है तो नॉर्मल अनअकैडमी के ऐप पे जाओ, रेलवे वाली कैटेगरी में किसी भी कोर्स पे क्लिक कर देना, आपको इस बैच में जुड़ जाओ राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करके। आप कहोगे तो लिंक भी दे दूंगा बाद में। मास्क पहन लीजिए मेरे भाई, टेंशन मत लो, मैंने यहाँ पे इसे इतने दूर बैठ के तुम्हें पढ़ा रहा हूँ कि तुम्हें कुछ ना हो, तुम्हें नहीं होने दूंगा कुछ, टेंशन मत लो। देखो अगर ऐसे ऐसे वाली कैटेगरी में सभी टीचर आपको पढ़ाएंगे तो ये सभी बैच सिंगल एक क्लिक पर, मतलब एक कोर्स लेने पर सभी पढ़ा रहे होंगे राहुल हंड्रेड कोड से। आ जाते हैं, आगे चलते हैं। ये आपको बताइए रोज सुबह नौ बजे अब मतलब मैथ्स की महामैराथन होती है, इसमें मैं बहुत बढ़िया बढ़िया प्यारे प्यारे क्वेश्चंस लेकर आ रहा हूँ आपके लिए। Previous year questions, previous year questions हैं जो बहुत बार पूछे जाते हैं, और साथ में ऐसे क्वेश्चंस भी होंगे जो बहुत बार पूछे जा रहे हैं, साथ में वो क्वेश्चन जो आसान होते हैं पर बच्चों को ऐसा लगता है यार ये टफ है और वो उन्हें छोड़ देते हैं सभी क्वेश्चंस। यूट्यूब पर भी अगर मेरी क्लास के नीचे यहाँ देखोगे ना तो डिस्क्रिप्शन में देख होते हैं सबसे पहले क्लास स्पेशल क्लास के नाम से। नौ बजे राहुल देसवाल अनअकैडमी ऐप पे पढ़ाते हैं सुबह से, और रात में यूट्यूब पर नौ बजे राहुल देसवाल वाईफाई स्टडी पर, ठीक है। मतलब कि मैं ही सुबह नौ बजे अनअकैडमी ऐप पे और रात में नौ यूट्यूब पर, ठीक है।
एक तो ये बहुत धीमे, अच्छा ये तो पता है ना, डायरेक्ट भी आप जब भी अनअकैडमी ऐप पे बैठे हो मेरे सर्च करो, मेरी प्रोफाइल आएगी, क्लिक करना, क्लिक करते ही ये वाला पेज होगा सीधा ओपन। इसमें आप फॉलो का ऑप्शन हो फॉलो करना, थोड़ा नीचे आना, स्पेशल क्लास जहाँ तक ना दिखे उसके सामने स्पेशल क्लास सामने सी पे क्लिक करोगे बहुत सारी क्लासेज आएंगी। राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करके, राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करके सभी क्लासेस को पढ़ लीजिए। अब हम आगे आ जाते हैं, और किसी पर अगर क्लिक क्लास ना खुले और नोटिफाई में आए तो पहले नोटिफाई में कर लेना, फिर पीछे आना, फिर क्लिक करना नोटिफाई में, यानी कि जब भी क्लास होगी आपके पास एक मैसेज पहुंच जाएगा। अब आ चुके हैं हम अपने क्वेश्चंस की तरफ। लीजिए मेरे भाई, क्या कह रहे हो, कुछ कह रहे हो आप? सर आपने आगे मैं पढ़ नहीं पाया जब तक तो ऊपर चलेगा। काजल ठाकुर, ओके बच्चे जरूर, आपने आपकी ये सारी इच्छाएं पूरी की जाएंगी सभी बच्चों की, ठीक है, जरूर बच्चे। देखिए पहला क्वेश्चन लीजिए, ऑप्शन दे देता हूं मैं इसके, आ जाओ लीजिए, कौन सा है, हाँ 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 लो, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, आराम से पैंतालीस सेकंड दूर हम पूरे पूरे पैंतालीस, बताइए, पूरे पैंतालीस सेकंड दे रहा हूं, बताइए क्या होगा इसका आंसर, बताइए। कोई भी कमेंट बॉक्स में नहीं बताया मैंने आंसर, वो क्या दे रखा, पोलिंग दे रखी है, ठीक है, वहां पे देना आंसर। ये पॉइंट नहीं लग रहा है, ये पॉइंट नहीं है, ठीक है, सिक्स फोर्टी एट है। दो शून्य दो वस्तु एक, एक मूल्य अंकित कह रहा है नौ सौ रुपये के बाद की छूट, ये वो क्या लिख दिया, दो यूं कह रहा है दो क्रमिक छूटें, नौ सौ रुपये की किसी वस्तु पर दो क्रमिक छूटें दी रखी हैं। मैं नॉर्मल से बता देता हूँ हिंदी वालों को। नौ सौ रुपये की वस्तु है जिस पर दो लगातार डिस्काउंट दिए गए हैं, पहला बीस परसेंट का है, दूसरे वाला पता नहीं कितने परसेंट का है, पर अगर नौ सौ रुपये के आर्टिकल पहला बीस परसेंट और एक और छूट सक्सेसिव डिस्काउंट दिए जा रहे हैं, क्रमागत छूट, एक बीस परसेंट दूसरा एक्स परसेंट, तो इन द एंड वह वस्तु sixty four six four eight इतने रुपए की रह जाती है। तो इस कंडीशन में जो सेकंड डिस्काउंट है वह बताइए, ठीक है। हाँ भाई हिंदी वालों समझ आ गया मेरे भाई?
ठीक है, समझ आ गया ना? क्लास में कोई वो तो नहीं हो रही ना प्रॉब्लम? सही चल रही है? बफरिंग वगैरह तो नहीं हो रही अभी तक? अभी तक अगर देखो बफरिंग वगैरह हो करे थोड़ा सा, क्या है कि हमारे इधर ना वो रोड वगैरह बन रही है साइड, इंडिया में होता है कि पहले बनाते हैं फिर उसे तोड़ देते हैं, फिर बनाते हैं, क्योंकि भैया कॉन्ट्रैक्ट लेने होते हैं, तो उसकी वजह से ना थोड़ा सा तार वार जो भी आते हैं नेट के वो टूट गए हैं थोड़े से, तो वो डेली बेचारे उनके कहते हैं सर जी हम क्या करें, ठीक है। तो अगर नेट जाए तो 10 सेकंड का वेट करना, दो दो नेट है तो दूसरा वाला कनेक्ट होने में कम से कम 10 से 15 सेकंड ले लेता है, ठीक है। आ जाइए क्वेश्चन पर। देखिए क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन में क्या दिया गया है, कोई वस्तु जो कि 900 रुपये की थी अब कितने की रह गई है मेरे भाई, सिक्स फोर्टी एट रुपीज़ की। पर sixty four, six four eight की जब सामने वाले को बेची गई है, कब, जब उस पर एक बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, फिर उसका कम प्राइस हुआ, फिर उसके बाद एक्स परसेंट का और दिया। अब इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका देखिए ये वाला, अगर मैं आपके सामने कहीं पर ये लिख देता हूँ कि मेरे भाई मैंने आपको क्या करा, कोई आर्टिकल खरीदा मैंने, ठीक है, मैंने आपको कोई आर्टिकल बेचा, आप डिस्काउंट मांगने लगे, तो मैंने कहा भाई साहब पहला एक डिस्काउंट दूंगा सोलह से दो बटे तीन परसेंट, और उसके बाद एक एक्स्ट्रा डिस्काउंट और दिया मैंने, कम होने के बाद प्राइस कितना डिस्काउंट दे दिया मैंने, दस प्रतिशत का। अब मैं पूछूं ओवरऑल आपको कितने परसेंट डिस्काउंट मिला, तो ये वाला तरीका हो गया। एक तो सक्सेसिव डिस्काउंट मिलते हैं जब दो, तो हम कैसे निकालते हैं, पहला डिस्काउंट एक बटे छः का था, दूसरा एक बटे दस, यानी कि मेरा प्राइस पहले छः से पाँच कम हुआ, और नेक्स्ट टाइम अगर किसी आर्टिकल का प्राइस दस था तो कम होकर एक कम होकर नौ रह गया हुआ। जो करता है काट दिए, three three nine three to जा सिक्स, ये बीस बन जाएगा, पाँच से पंद्रह, वैसे तो कट तो और भी सकता है, ठीक है, कट तो और भी सकता है, पाँच से एक पर, पाँच से दो पर, ठीक है, ये आ गया टू टू या फोर, ये आ गया थ्री, यानी कोई चीज़ चार की थी तो इन द एंड तीन रुपये में बेची गई, चार पर एक की छूट, यानी ओवरऑल पच्चीस प्रतिशत की छूट। ये क्वेश्चन बहुत बार मैंने पढ़ाए हुए हैं, वही सेम कंसेप्ट यहाँ पर लगेगा, वही सेम कंसेप्ट यहाँ पर लगेगा। हुआ क्या है, अच्छा एक चीज देखिए, रेशो आता है, किस चीज का रेशो आता है, ये रेशो आता है कि अगर किसी आर्टिकल का शुरू में प्राइस ये था तो एंड में जब डिस्काउंट दिए जाएंगे तो कम ही होगा प्राइस, तो एंड में घटकर ये रह गया। और यहाँ पर कभी भी एक्चुअल वैल्यू नहीं आती, हमेशा रेशो वाली वैल्यू आती है। बस यही चीज हमें चाहिए थी। आ जाइए क्वेश्चन से, तो सॉल्व करते हैं। पहले थोड़ा सा जगह बनाते हैं, यहाँ पे थोड़ी जगह होगी तो ज़्यादा अच्छा सा दिखे आपको। पहला डिस्काउंट कितने परसेंट का, बीस परसेंट का, ठीक है। बीस परसेंट कितना होता है मेरे भाई, एक बटे पाँच, यानी शुरुआत में किस रफ्तार से प्राइस घट रहा है, पाँच से चार, फिर अगली बार एक्स परसेंट जिसके बारे में मुझे नहीं पता, तो मैंने मान लिया अगली बार मेरा प्राइस ए से बी इस रफ्तार से कम हुआ होगा।
इस वजह से ओवरऑल एंड में कोई नौ सौ रुपये की चीज सामने वाले को सिक्स फोर एट रुपीज में बेची जा रही है। अगर मैं इन दोनों का यहाँ रेशियो निकालना चाहूँ तो नौ से इसे काटोगे तो सौ पर जाएगा, नौ से इसे काटोगे नाइन सेवन सिक्सटी थ्री, नाइन टू जा एटीन, कुछ आगे कट रहा है, हाँ मेरे भाई कट रहा है, दो से पचास पे कट जाएगा, दो से ये छत्तीस पर कट जाएगा, ठीक है। तो आप देखोगे दो से पचास पर गया और दो से छत्तीस पर गया, आगे भी जा सकता था पर आपको जरूरत पड़ेगी नहीं। अब आप एक चीज देखिए, आपको ये रेशियो मिल गई, मिल गई। अब आपको पता है कि ए एक ऐसी वैल्यू होगी जिससे इन दोनों का मल्टीप्लाई पचास आ जाए और बी एक ऐसी वैल्यू होगी जिससे इन दोनों का मल्टीप्लाई छत्तीस आ जाए। तो उस केस में ए को तो हमें दस रखना पड़ेगा और उस केस में बी को रखना पड़ेगा नौ। साफ साफ है भाई, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, बिल्कुल सही कंडीशन, पाँच की दस में गुणा पचास, बिल्कुल सही जा रहे हैं। पर ये सही कब हुआ, जब मैंने ए को दस और बी को नौ माना, यानी कि सेकंड टाइम पर जिस रफ्तार से पैसा कट रहा है वो क्या है, दस से नौ, यानी दस पर एक की छूट, और दस पे एक की छूट क्या आता है, एक बटे दस, दस प्रतिशत। और यह क्या आ गया मेरे भाई हमारा आंसर, यानी ऑप्शन नंबर सी। किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। आ जाइए, लीजिए सर, एक क्वेश्चन था बीच में, कहाँ गया, वो गायब कर दिया ने। लो <coughs> क्या कह रहा है क्वेश्चन, देखिए इसका आंसर आप ये देखो, जाता पीडीएफ में देखो क्वेश्चन रखा भी है कि हटा दिया, वो गलती से हट गया इनसे। एक क्वेश्चन और था बीच में। हाँ भाई बताओ क्या होगा इसका आंसर। एक सेकंड रुक जाओ, ऑप्शन गलत तो नहीं हो गया, एक सेकंड रुको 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 रुको। हम्म लो और बताओ, बताओ जल्दी बताओ। आ जाओ भाई आ जाओ। लीजिए देखो कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, कह रहा है कि Prabhat marks his goods 40% above their cost price but allow 18% discount for cash payment. His percentage of profit when sold in cash. Normal सा क्वेश्चन था।
चालीस प्रतिशत का उसने क्या करा है, जैसा कि क्या करा, कोई प्राइस है इतने की खरीदी, उस पर फोर्टी परसेंट एक्स्ट्रा जो भी बनता था उतने रुपए में उस पर एक प्राइस और लिख दिया। <clears throat> पर जब कोई खरीदने आया तो उस पर उसने अठारह प्रतिशत की छूट भी दी। अब इस तरह के क्वेश्चंस को करने के दो अलग-अलग तरीके होते हैं। पहला तरीका, फोर्टी परसेंट लिखा है, कितना होता है मेरे भाई ये दो बटे पाँच, आगे अठारह प्रतिशत लिखा है मेरे भाई, ये कितना होता है नौ बटे पचास। आपको सर कैसे पता लगा, देखिए अठारह परसेंट प्रतिशत हटाते ही नीचे सभी को पता है सौ आता है, दो से नौ पे कटेगा, दो से पचास पर, इसीलिए मैंने इसे नौ बटे पचास। अब ये चीज़ें तो आप दिमाग में ही कर सकते हो, ठीक है, इसीलिए मैंने दिमागी दिमाग में सोल्व करके इसको नौ बटे पचास बना दिया, ठीक है। फोर्टी परसेंट क्या करूँ, दो बटे पाँच, टू बाई फाइव, ठीक है, ओके। अब उसने क्या कहा है, पहली कंडीशन में प्राइस को बढ़ाकर लिखा है, यानी कि अगर पाँच रुपए की कोई वस्तु खरीदी तो उस पर दो रुपये ऐड करके सात रुपये उसके ऊपर प्रिंट कर दिए, और जब डिस्काउंट देने की बारी आई तो इस तरह से डिस्काउंट दिया कि अगर उस पर पचास रुपये लिखे होते तो वह सामने वाले को उसे नौ रुपये कम करके इकतालीस रुपये में बेच रहा होता। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करने से मुझे पता लगता है कि शुरुआत में कोई वस्तु कितने की रही होगी, उसका प्राइस क्या रहा होगा, ठीक है। और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके पता लगता है कि उस आर्टिकल जिसको इतने में खरीदा गया, सामने वाले से जिसे बेचा जा रहा है उससे कितने रुपए में बेचा जा रहा है, तो टू एट्टी सेवन सामने वाले को देने पड़ रहे हैं, ठीक है। यानी ढाई सौ रुपये की चीज़ हमने सामने वाले को इतने में दे दी, तो फायदा तो साफ साफ दिख रहा है। कितने का फायदा दिख रहा है मेरे भाई, सैंतीस रुपये का फायदा। बस प्रतिशत में पूछा गया, निकाल दो, एक साइड में निकाल देंगे। ढाई सौ पे सैंतीस का फायदा, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, ठीक है। पच्चीस से ये चार पे चले आया, पच्चीस से दस पे, फोर सेवन ट्वेंटी एट का एट हासिल two, four three twelve, thirteen fourteen, one forty eight by ten यानी फोर्टीन पॉइंट एट परसेंट। यह क्या आ जाएगा हमारा आंसर। किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। आगे चले। हाँ भैया, कौन कौन किसको मिस कर रहा है, कौन गोयल है? हाँ कहाँ पढ़ाई वढ़ाई में दिमाग नहीं लग रहा है? लीजिए बताइए। क्वेश्चन तो बहुत ही प्यारा सा आसान सा क्वेश्चन है। तीसरा, हम्म, कहाँ गया क्वेश्चन? अच्छा ये वाला तो है। लीजिए बताइए। नहीं कहाँ रख दिया मेरे भाई, थोड़ा सा जल ग्रहण किया जाए। सर मेरा मोबाइल टूट गया। देखिए ये तो भाई बहुत दुख की बात है आज के टाइम पर, ये समझ लो मोबाइल नहीं टूटना चाहिए। मोबाइल टूटने का मतलब है कि तुम्हारी क्लास टूट गई, ठीक है, समझ रहे हो। आजकल मोबाइल नहीं टूटना चाहिए। मोबाइल टूटने का मतलब है एक बच्चा मोबाइल टूट गया, उसकी स्क्रीन और चली गई, तो इसका मतलब तो मेरे भाई ये है कि बस अब तुम्हारी क्लास टूट गई, ख़त्म हो गई क्लास, छुट्टी हो गई अब तुम्हारी। पहले क्या होता था, बारिश वारिश पड़ती थी तब जाके छुट्टी होती थी, पर अब तो बारिश भी पड़ी तो घर वाले तोड़ के पढ़ाने लग गए, बैठो पढ़ फ़ोन में। अब फ़ोन की स्क्रीन टूट गई तो थोड़ी सी छुट्टी मिल जाएगी। नहीं, क्वेश्चन के हिसाब से देखिए दो तरह से इस क्वेश्चन को किया जाता है। जब भी किसी एक सिंगल डिस्टेंस को, किसी एक ही दूरी को दो अलग अलग स्पीड से चला जाए, किसी एक ही दूरी को दो, two cars and we travel from one city to another, दोनों एक जगह से दूसरी जगह जा रही हैं, मतलब सेम डिस्टेंस कवर कर रही हैं, पर दोनों की स्पीड अलग अलग है, एक की बहत्तर एक की नब्बे। इस वजह से ये तो पक्का तय था कि एक दूसरी से थोड़ा सा कम टाइम लेने वाली है। तो इस तरह के क्वेश्चन में जब ये दे रखा हो, दोनों की अलग अलग स्पीड भी दे रखी हो, तो आपको क्या करना है, दोनों का मल्टीप्लाई, जो भी दो अलग अलग स्पीड है उन दोनों के बीच का जो भी अंतर है वो नीचे मल्टीप्लाई, जो भी इस वजह से जो अलग अलग स्पीड से चल रहे हैं टाइम का डिफरेंस पैदा होता है, जो भी टाइम का डिफरेंस बनता है वो यहाँ लिख दीजिए, बस यही डिस्टेंस हो जाता है। एटीन से फोर पर फोर नाइन थर्टी सिक्स, तीन सौ साठ किलोमीटर, ये आंसर आ गया। बताओ इससे आसान तरीका कोई हो सकता है? हाँ भाई। <coughs> अब आप कहोगे सर दूसरा तरीका टाइम एंड वर्क वाला, मेरे भाई टाइम एंड वर्क वाले तरीके से भी हो जाएगा, आप जैसे करना चाहो वैसे ये क्वेश्चन आपका हो जाए। टाइम एंड वर्क वाले तरीके से कर लेते हैं। देखिए एक व्यक्ति है जो हर घंटे बहत्तर किलोमीटर जा रहा है, यानी एक तरह से देखा जाए तो ये बहत्तर किलोमीटर एक घंटे में काम कर रहा है, दूसरा वाला नब्बे किलोमीटर जा रहा है हर घंटे में, ठीक है। अगर मैं एलसीएम लेता हूँ तो एलसीएम कितना आ जाए तीन सौ साठ। अगर तीन सौ साठ किलोमीटर का डिस्टेंस है तो बहत्तर से जो तीन सौ साठ किलोमीटर जाएगा उसे लगने वाले हैं पाँच घंटे, और जो नब्बे की रफ्तार से तीन सौ साठ जाए उसे लगेंगे चार घंटे। इनके बीच में कितने का गैप आ गया, एक घंटे का गैप। और एक घंटे का गैप कब बन रहा है, जब तीन सौ साठ किलोमीटर की दूरी है, और क्वेश्चन भी कह रहा है एक घंटे का गैप है, तो तीन सौ साठ यहाँ पे आंसर आ गया डायरेक्ट। बात वही बढ़ जाती है। आ गया ये बहुत प्यारा सा, ये है आज की क्लास का सबसे बेस्ट क्वेश्चन। इसको मैं एक मिनट दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन टफ भी नहीं है और आसान भी नहीं है। लीजिए एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, साठ सेकंड दूंगा लो, क्योंकि मुझे पता है साठ से कम में तो तुम कर ही नहीं पा रहे। बताइए।
देखो यार क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है एक मैन, एक व्यक्ति buy certain number of apples at rate of rupees 5 4 rupees 6, he sells <coughs> apples at a rate of 7 4 rupees 4। देखिए इस तरह क्वेश्चन में ना ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, नॉर्मल सी बात समझाता हूँ, ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चन के हिसाब से जब वो खरीदने गया कुछ वस्तुएं, तो जब वो खरीद कर लाया तो पाँच रुपये में छः के हिसाब से खरीद कर लाया, यानी कि एक वस्तु का प्राइस, सबसे पहले हम एक आर्टिकल का प्राइस निकालते हैं, तो एक वस्तु को उसने पाँच बटे छः रुपये में खरीदा। आपको सर पाँच ऊपर छः क्यों नीचे क्यों? देखो मैं कहूँ तुमने दस रुपये खर्च करे और दो पेन खरीदे, तो एक कितने का खरीदा, तो आप क्या कहोगे दस रुपये खर्च करने के बाद मैं दो लाया हूँ तो एक लाया मैंने पाँच रुपये। कैसे पता लगा? आपने दो से भाग करके देखा कि भाई दस रुपये में अगर दो पेन आते हैं तो दस रुपये में दो पेन आने का मतलब क्या, हर एक पेन पाँच का आया। कैसे चेक करा? दो से डिवाइड करके। इसी तरह से यहाँ से मुझे साफ पता लगता है कि पाँच रुपये में छः के हिसाब से मैं खरीद कर लाया हूँ और बेचते समय हर एक पेन को मैंने सात रुपये में चार के हिसाब से बेच दिया है, सात रुपये में चार के हिसाब से बेच दिया। अब बारी आती है, जैसा कि आज तक हम जब इन क्वेश्चंस को करते थे तो होता क्या था, हम साफ साफ क्या करते थे, हमें नहीं पता होता था हमने कितनी वस्तुएं खरीदी, तो हम छः और चार का एलसीएम ले लेते थे, लेते थे नहीं लेते थे, लेते थे भाई। और छः और चार का एलसीएम लेकर हम क्या करते थे, बारह यहाँ की मल्टीप्लाई और बारह यहाँ भी मल्टीप्लाई। पर क्वेश्चन में एक बात कही गई है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जितने खरीदे हैं वो ठीक है, पर जब बेचने की बारी आई तो बीस प्रतिशत खराब हो चुके हैं। जब बेचने की बारी आती है तो मेरे भाई बीस परसेंट खराब, और यहाँ तो मैंने बारह खरीदे हैं तो बेचते समय भी उतने ही बेच रहा हूँ, है ना यार। यहाँ पे मुझे लग रहा है मिट्टी से ज्यादा, ठीक है। तो मैंने बारह खरीदे तो बेचते समय भी मैं बारह ही बेच रहा हूँ, यानी कि यहाँ पर मैं गलत जा रहा हूँ, ये मुझे नहीं रखना क्योंकि मेरे बीस परसेंट तो खराब हो चुके हैं। फिर देखिए आप क्या करोगे, बीस प्रतिशत कितना होता है, एक बटे पाँच, यानी अगर आपने पाँच, अगर आपने पाँच खरीदे तो उसमें से एक खराब हो चुका है और बेचोगे सिर्फ चार, यानी कि मैं कहूँगा कि अगर आपने पाँच खरीदे तो आप कितने बेचने वाले हो, आप बेचोगे चार, ये बात डन है। पर <clears throat> इस तरह से ये जो पाँच है वो छः से नहीं कटेगा और ना ही चार जो है चार से कटेगा। मुझे इस तरह की दो वैल्यू यहाँ पर चाहिए थी क्योंकि फ्रैक्शन में तो ये पहले से ही है, मुझे फ्रैक्शन ही तो खत्म करनी है जिससे कि एक्चुअल वैल्यू में मतलब एक्चुअल वैल्यू आ जाए और मैं आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाऊँ।
तो मैंने इसे इजी बनाने के लिए अपने हिसाब से मैंने क्या करा, मैंने सोचा ये नंबर अगर पाँच से कट जाए तो ऐसी एक वैल्यू बनाए, तो इसे छः से मल्टीप्लाई कर दिया। ऊपर करूँगा तो नीचे भी करना पड़ेगा भैया, रूल तो ये कहता है। जब मैंने इसे छः से मल्टीप्लाई करा तो ये कितना हो गया तीस। तो मैंने कहा कि शुरुआत में तीस खरीदे और बाद में चार छः चौबीस बेचे। ये मेरा एकदम एक्चुअल डाटा है जिसमें कोई भी कमी नहीं है, क्योंकि तीस का बीस परसेंट निकालोगे तो कितना आ जाएगा छः, और छः कम करोगे तो चौबीस। बिल्कुल हम सही जा रहे हैं। अब बस कर दीजिए सॉल्व। खरीदते समय तीस खरीदे, बेचते समय चौबीस बेचे। इससे क्यों चौबीस बेचे? क्योंकि बीस परसेंट खराब हो गए थे। अब खरीदते समय मेरी जेब से कितने रुपए खर्च हुए? पच्चीस रुपए। बेचते समय मेरी जेब में कितने रुपए आ गए? बयालीस रुपए। इससे कितने रुपए ज्यादा ये? तो आप देखोगे सत्रह रुपये ज्यादा है, तो पच्चीस रुपए पर सत्रह रुपए का मुझे प्रॉफिट परसेंट के लिए मल्टीप्लाई हंड्रेड, पच्चीस से चार पे सत्रह चौक अड़सठ, सिक्सटी एट परसेंट का मुझे क्या हो चुका है प्रॉफिट। किसी को डाउट? हाँ भाई बताओ, किसी को डाउट इस चीज में बताइए। कोई डाउट नहीं है ना? आगे चले चले चलो लीजिए। पोल ही नहीं आ रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है मेरे भाई? एक बार रिफ्रेश कर लो। लो मैं इसका ऑप्शन बताऊं आपको, लीजिए सॉल्व करके देख लेना इस क्वेश्चन को सॉल्व, ठीक है। बताइए क्या होगा इसका उत्तर। मेरे भाई वो कह रहा है <coughs> कि उसके उत्पाद लागत से जितने की वो वस्तु है उसे तीस परसेंट एक्स्ट्रा अधिक मूल्य लगाने पर वो उसका रेडियो का टू एट्टी सिक्स का लेबल लगाता है। ये लाभ ले, बस ये गलत है, लेबल लिख दो इसे, लेबल और सारा सही है। लेबल लगाता है लेकिन बेचने के समय वह अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट प्रदान करता है, उसका लाभ क्या है? क्वेश्चन में कोई कमी नहीं है, मैंने देख लिया पूरा। इसी तरह से लिखाएगा आपका एग्जाम में। बस ये लाभ ले लिख दिया उसने, लेबल लिख दो, लाभ ले, ठीक है, लेवल। हाँ भाई बताओ, कह रहा है कि तीस परसेंट एक्स्ट्रा लेकर, उसने सोचा तीस परसेंट एक्स्ट्रा का एक प्राइस, जैसे मैं सौ की लूँ और तीस परसेंट बेटे इसको बेचूँ तीस परसेंट एक्स्ट्रा में, तो मैंने क्या करा अपने हिसाब से एक बुक पे एक प्राइस छाप दिया एक सौ तीस रुपये, ठीक है। <clears throat> फिर उसके बाद आगे उसके ऊपर मैंने दस परसेंट की छूट भी दे दी, इसी के ऊपर दस परसेंट की छूट, और जब दस परसेंट की छूट दी तब जाकर मैंने उस वस्तु को सामने वाले को बेच दिया, ठीक है। तो उस कंडीशन में पूछा है कि प्रॉफिट क्या हो रहा है, उस कंडीशन में यह पूछ रहा है क्वेश्चन कि प्रॉफिट मेरे भाई कितना हो रहा है। <coughs> सॉरी, देखिए इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका नॉर्मल, आप एक चीज देखिए, तीस प्रतिशत कितना होता है, तीस प्रतिशत होता है तीन बटे दस, तीस प्रतिशत कितना होता है तीन बटे दस, यानी आपने कोई दस रुपए की चीज खरीद कर लाए और आपने सोचा आप दस रुपए की कोई वस्तु खरीद कर लाए और आप इसे बेचने लगे, तो आपने क्या करा, इस दस रुपए की वस्तु पर तीन रुपए एक्स्ट्रा, यानी तीस रुपए, तीस परसेंट यानी दस पर तीन एक्स्ट्रा लेकर तेरह रुपये उस पर एक प्राइस छाप दिया कि भाई साहब इसे मैं तेरह में बेचने वाला हूँ। परंतु कोई आपका चाहने वाला आया तो उसे आपने दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। पर उससे पहले क्वेश्चन के अंदर अंकित मूल्य दे रखा है कितना है, टू एट्टी सिक्स, तो यहाँ से सीधा सीधा कॉस्ट प्राइस क्यों ना निकालो, ठीक है। <clears throat> तो अंकित मूल्य कितना है, तेरह नहीं है, टू एट्टी सिक्स है, इससे बाईस गुना, तो इसी प्रकार खरीदने वाला मूल्य भी बाईस गुना कितना रहा होगा, दो सौ बीस, यानी कोई वस्तु दो सौ बीस में खरीदी, उसके ऊपर एक प्राइस प्रिंट करा गया टू एट्टी सिक्स का, और इस टू एट्टी सिक्स के प्राइस पर दस परसेंट की छूट, दस परसेंट की छूट यानी अट्ठाईस पॉइंट छः रुपये की छूट दी गई। अगर टू एट्टी सिक्स में से अट्ठाईस पॉइंट छः रुपये को माइनस किया जाए तो पॉइंट जीरो यहाँ पे आया, दस में छः चार, ठीक है, यहाँ पे आएगा हमारा कितना, पंद्रह साठ गए सात, <clears throat> यहाँ पे आ गया हमारा कितना, सात में दो गए पाँच, और ये आ गया हमारा two fifty seven point four. अब आप एक चीज़ देखिए, इतने रुपए की मैं वस्तु खरीदता हूँ पर इन द एंड तो बेच तो इतने में रहा हूँ, चाहे मैंने उस पर प्रिंट रेट इतना लिखा पर उस पर दस परसेंट की छूट देकर बेच इतने में रहा हूँ। तो उस केस में देखूंगा मैं इस प्राइस से, और ये प्राइस जो है कितने रुपए ज़्यादा है, सैंतीस पॉइंट चार रुपये, और यही मेरा क्या है, प्रॉफिट। यही क्या है मेरे भाई, मेरा प्रॉफिट। किसी को डाउट दिख रहा है कि नहीं दिख रहा साफ? <clears throat> कोई डाउट नहीं, आगे चले, ठीक है। एक और तरीका हो सकता था इसका, ठीक है, कुछ एक तरीका और हो सकता था, ठीक है, बट उसमें भी इससे ज़्यादा ही टाइम लग सकता था, बट हाँ कुछ बच्चों ने वैसे करा होगा, बता देता हूँ मैं आपको कैसे। देखिए आप क्या करते, इस सौ रुपये मान लेते कि आपने सौ रुपये की चीज़ खरीदी और प्रिंट करते टाइम उस पर एक सौ तीस रुपये प्रिंट कर दिया, फिर इस पर दस परसेंट का डिस्काउंट दिया, दस परसेंट कितना हो जाएगा तेरह, भाई इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा तेरह। जब तेरह का डिस्काउंट देंगे तो सामने वाले को कितने में दे देंगे हम वस्तु, एक सौ सत्रह रुपये में, एक सौ सत्रह में दे देंगे, बिल्कुल सही है। अब बस आपको इतना करना था, सभी जगह से एक एक जीरो हटा दो, ठीक है, यहाँ से एक जीरो, यहाँ से एक जीरो, यानी दस से डिवाइड कर दिया सभी को, और इससे दस से डिवाइड करा तो ग्यारह पॉइंट सात आ गया। अब क्वेश्चन के हिसाब से जो ये प्राइस था ये तेरह नहीं था, आपका डायरेक्ट आंसर आता। देखो अगर दस रुपये की चीज़ थी और इतने बेची गई तो कितना फायदा हो रहा है, एक पॉइंट सात रुपये का। पर क्वेश्चन कह रहा है तेरह की नहीं थी वस्तु, कितने की थी, टू एट्टी सिक्स की, इससे कितना होना था बाईस। तो इसी प्रकार हमारा जो आंसर है वह भी इससे ट्वेंटी टू टाइम्स ज़्यादा आएगा। अब आप डायरेक्ट आंसर कैसे दे सकते थे, देखिए पॉइंट मत समझिए, यहाँ पे पॉइंट है बाईस जो है ग्यारह और दो की मल्टीप्लाई से बनाए तो सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस लिखते। अब उसके बाद ग्यारह से मल्टीप्लाई करोगे तो तीन और चार का जोड़ सात बीच में लिख देते, ठीक है, और इस वजह से पॉइंट आया सैंतीस पॉइंट चार। यहाँ से कैलकुलेशन ईजी हो जाती, यहाँ से कैलकुलेशन आपको ईजी हो जाती। इस तरह से किस किस ने करा था बताओ, ये इजी रहता, ये इजी रहता। पता है ना मेरे भाई, ग्यारह के साथ किसी भी नंबर की मल्टीप्लाई करते हैं ऐसे थर्टी फोर की तो क्या होता है, ये ऐसा ऐसा रहता है और इन दोनों का टोटल बीच में लिख देते हैं थ्री थर्टी सेवन हो जाता है, ठीक है। आगे आ जाइए, लीजिए। हम्म, क्या जी जी, आराम से कैलकुलेशन करते हुए आंसर देना कहीं। और एक बात और, घर बैठ के कोई कैलकुलेटर यूज मत करा करो, एक बार मैसेज करके बताओ कैलकुलेटर कौन कौन यूज करता है आप सब में से, बताओ बताओ, लाइक करके बता दो, चलो नाम मत लो अपना, है ना। कैलकुलेटर कौन कौन यूज करता है लाइक करके बता दो। इतने सारे हैं मेरे भाई। एक बात बताऊं, कैलकुलेटर यूज करते ही ये समझ लो कि आप कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं अपने आप को, मतलब कैलकुलेटर अगर घर पे बैठे हो बिल्कुल ही दस एक मिनट हो गए तब यूज कर लो, बट अभी मुझसे पढ़ रहे हो और अभी कैलकुलेटर से आंसर जल्दी निकाल कर आपने यहाँ दे दिया, ठीक है, यहाँ पे रैंक बन जाएगी, आपको खुशी होगी, ओ भाई साहब मैं तो दसवीं रैंक ले आया, बारहवीं ले आया, तेरहवीं ले आया। बट उस रैंक से और आपके जो एग्जाम टाइम पर बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा, इतना बड़ा फर्क शायद वहां पर आप क्वेश्चन सॉल्व ही ना कर पाओ। आपका दिमाग आपसे कहेगा कैलकुलेटर ला बेटे, कैलकुलेटर कहाँ है, कैलकुलेशन आपसे होके नहीं देगी। तो यहाँ प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कैलकुलेटर यूज करने से आपका दिमाग खराब होगा और कुछ नहीं होगा, और आपका दिमाग स्लो चलने लग जाएगा। देखिए क्वेश्चन में क्या करा है, एक हज़ार रुपये की टिकट थी अडल्ट की, ठीक है, और एक बच्चे की टिकट थी पाँच सौ रुपये की, ठीक है। परंतु, परंतु ध्यान मतलब परंतु जब क्वेश्चन में एक बात और बता रखी है कि एक बच्चा दो अडल्ट के साथ फ्री जा सकता है और टोटल बच्चे ही पाँच है, तो नॉर्मल सी बात है यार सत्रह अडल्ट है, दो अडल्ट के साथ एक फ्री, तो अगर दस भी होते ना तो पाँचों बच्चे तो फ्री जाने थे, यानी एक ये कंडीशन तो तय है कि ये पाँचों पाँचों अगले फ्री गए हैं, ठीक है, ये पाँचों पाँचों बच्चे फ्री गए हैं और यही इनका डिस्काउंट था। पर ये तो सत्रह सत्रह गए हैं ना अंदर, तो ये सत्रह सत्रह ने टिकट ली होगी, तो सत्रह ने एक एक हज़ार रुपये के हिसाब से टिकट ली, तो इनकी जेब पर सत्रह हज़ार रुपये इनकी जेब से गए। साथ में इन्होंने इनकी टिकट मांगी, किन की टिकट, इन बच्चों की, तो पांच बच्चे पाँच पाँच सौ रुपये के हिसाब से इन्होंने टिकट ली, तो ये पच्चीस सौ रुपये और इनकी जेब से गए, यानी ओवरऑल जीरो जीरो पाँच सात दो नौ और एक इतने रुपए का बिल बना। तभी उन्होंने कहा, स्कीम देख ली साइड में, और उन्होंने कहा अरे भाई साहब यहाँ तो ये लिख रहा है कि दो अडल्ट के साथ एक फ्री, हम तो सत्रह हैं। <clears throat> तो उसने कहा जी भाई साहब ऐसा है, आपका जो ये प्राइस है ना, चलो इस पर डिस्काउंट दे देते हैं। कितना डिस्काउंट, इन पांच बच्चों का, टोटल तो उनकी जेब से यही जाना चाहिए था एक्चुअल में, ठीक है, बट उसने डिस्काउंट दिया पांचों बच्चों का, पांचों बच्चों यानी पच्चीस सौ रुपये का डिस्काउंट, तो इस पर पच्चीस सौ का डिस्काउंट परसेंट के लिए मल्टीप्लाई बाय सौ, बस काटा पीटी का तो आंसर आ जाएगा। देखिए जीरो से जीरो काट देंगे, ठीक है, फाइव से फाइव पे काटेंगे पाँच सौ चले आया, फाइव से फाइव थर्टी, फाइव से फोर्टी फाइव, ये आ गया पाँच सौ बटे थर्टी नाइन। थर्टी नाइन से इसे एक पर जाओगे, अरे पाँच सौ है, पाँच चार सौ लिख देंगे, हाँ थर्टी नाइन से एक पर जाओगे, ठीक है, तो ये कितना बच गया मेरे भाई, ग्यारह, एक सौ दस। अब थर्टी नाइन से हम या तो थ्री पर जाएंगे, पर थ्री पर जाएंगे तो भाई इससे बड़ी वैल्यू शायद एक सौ सत्रह को चाहिए, नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन सेवन हासिल टू, तीन तीन और दो ग्यारह, हाँ, एक सौ सत्रह, तो दो, तीन पर तो जा ही नहीं सकता, अब ये जाएगा दो पर, थर्टी नाइन टू जा बारह पॉइंट समथिंग जहाँ दिख जाए वही हमारा आंसर, यानी ट्वेल्व पॉइंट एट टू, ये हमारा क्या हो गया आंसर, ठीक है। ये कह रहा माँ कसम मैं कैलकुलेटर यूज नहीं करता। अरे मेरे भाई मैं ये नहीं कह रहा कि तुम, तू ही करता है या कोई और बच्चा, मतलब कुछ बच्चे कर रहे होंगे उनके लिए कहा गया है। आ जाओ लीजिए, बताइए, ऑप्शन तो दिए ही नहीं। तो ये रहा, अच्छा ये रहा क्वेश्चन, लीजिए बताइए भाई, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, सभी बच्चे बताएंगे, साठ सेकंड दे रहा हूँ पूरे, बताइए।
बताओ, बताइए। हाँ भाई बताओ बताओ। ओके मेरे भाई राहुल कुमार। हाँ यार, जुकाम हो गया। देखो यार क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक स्फीयर है, एक सिलेंडर और एक कोन है, सभी के इक्वल रेडियस है और इक्वल वॉल्यूम। अगर सभी के वॉल्यूम इक्वल हैं तो मैं क्या कहूँ, देखो रेडियस को तो सभी को आर मानूँगा, पर हाइट तो आएगी ना, हाइट को एच वन इसके लिए, स्फीयर के लिए एच वन, ठीक है, इसके लिए एच टू मान लो, इसके लिए एच थ्री, ठीक है। अब मैं लिख, मैंने इनका यहाँ पे वॉल्यूम लिखा है, sphere four by three pi R की क्यूब, ठीक है, बराबर है कि इसके सिलेंडर क्या देखा है इनके, what is the ratio of the radius, ratio of radius of sphere, height of cylinder and height of cone, ठीक है, आ जाइए। और एक सिलेंडर के बारे में दे रखा है, सिलेंडर क्या होता है, पाई आर का स्क्वायर एच। आगे गए, इसके बारे में दे रखा है one by three pi R का स्क्वायर एच, ठीक है, इसको एच वन लिख लेते हैं, यहाँ पे तो रेडियस है नहीं, इसे एच वन, इसे एच टू। अब हम आगे आए तो हमसे जो पूछा गया है उससे पहले हम देखते हैं कुछ कट रहा है, फिर बात बताऊं क्या पूछा गया है। पाई से पाई से पाई कट गया, ठीक है। इस आर की क्यूब में से आर का स्क्वायर कट जाएगा, क्योंकि देखो ये आर का स्क्वायर, ये आर का स्क्वायर, और इस आर की क्यूब का एक दो आर के स्क्वायर खत्म हो जाएँगे और यहाँ पर आ जाएगा सिर्फ आर। यानी हमारे पास क्या आ चुका है, four by three R equals to H one equals to one by three H two. हमें पूछा गया है जो ये स्फीयर है इसकी जो भी रेडियस है उससे इन दोनों की हाइट का रेशो, जो भी स्फीयर है, सॉरी यार, ठीक है, इनकी रेडियस से इन दोनों की हाइट का रेशो नॉर्मल निकाल देंगे। कैसे, हमें पता है मेरे भाई, जब भी इसे रेशो में बदला जाता है, जब भी इसे रेशो में बदला जाता है तो कैसे बदलते हैं, इसकी रेशो एच, इसकी रेशो और इसकी रेशो क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी थ्री बाई फोर रेशो, इसकी वैल्यू वन तो नहीं रहेगी, इसकी रेशो थ्री। अब इन सभी को नीचे से यहाँ से फोर हटाने के लिए यहाँ फोर की मल्टीप्लाई, यहाँ भी फोर की और यहाँ भी फोर की, ऐसा होते ही फोर से फोर कटा, ये थ्री आ गया, ये फोर आ गया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर ट्वेल्व हमारा क्या आ गया आंसर। किसी को डाउट बताइए।
अरे लिख तो रखा है यार, have equal radius, a sphere, a cylinder and cone have equal radius. एक गोले, एक बेलन, एक शंकु की त्रिज्याएं और आयतन। यहाँ पे लिखने रखा है इतना बड़ा बड़ा, अब कैसे कहोगे कि रेडियस बराबर नहीं है, हैं? इसमें क्लियर होने वाली बात क्या थी मेरे भैया, फॉर्मूला लगाया और जो करता काट दिया, उसके बाद ये चीज़ आ गई, और इसके बाद अगर आपको रेशो नहीं आता तो तो क्लियर नहीं हो पाएगा। यहाँ से फिर सारा मेथड रेशो का है। हाँ फोन बज रहा है, इस पर पूरा ध्यान है तुम्हारा। बेरोजगार पुरोहित मेरे भाई, सुन रहा हूँ मैं तुम्हारी, सोच रहा हूँ इस मुद्दे पर, ठीक है। अभी तुम किसके मोबाइल से पढ़ रहे हो बताओ पहले। हम्म? एक करा ससुरा ये ट्रिगो बनाए किसने, समझ नहीं आता बेटे। देखा जाए तो ये पढ़ाई किसने बना दी, नहीं समझ तो ये भी नहीं आ रही होगी तुमको, पर पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना जरूरी है। अच्छा बाकी समझ आता है, बस ट्रिगो नहीं आता है। तो ट्रिगो की हमारी क्लास देखिए, हमने बहुत पढ़ा रखा है वहां पर, बहुत आपको मजा आएगा, आनंद। आ जाइए, देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, आ जाइए इसका उत्तर ले लेते हैं। लीजिए बताइए। बताओ बताओ क्या हुआ इसका उत्तर, क्वेश्चन का आंसर दिया करो, ठीक है। देखो यार, यार जुकाम बहुत गलत चीज। एक चीज देखिए, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो a man swimming in a stream which flows, यानी कि जो नदी है उसकी धारा की गति क्या है। एक व्यक्ति एक धारा में तैर रहा है जो 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बहती है। यानी कि हमें पता है, देखिए किसी व्यक्ति वगैरह या किसी नाव की स्पीड को हम एक्स मानते हैं इन क्वेश्चनों में, और वाई मानते हैं हमेशा नाव की गति को, नाव की पानी की गति हो, तो 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा पानी की गति है। आगे क्या दे रखा है क्वेश्चन में, दे रखा है वह पाता है कि एक दिए गए समय में, मतलब किसी एक टाइम में, वह धारा के विपरीत की तुलना में धारा के साथ 3 गुना दूरी तैर सकता है। देखिए अगर यहाँ पे डिस्टेंस का रेशो दे रखा है तो यही उसके स्पीड का रेशो भी हो जाएगा, यही उसकी स्पीड का रेशो भी हो जाएगा। कैसे? X प्लस वाई और x माइनस वाई, यानी धारा की विपरीत दिशा में अगर वो एक जाता है तो धारा के साथ वो तीन दूरी तैर रहा है। कैसे पता लगा कि मैंने कहा था कि किसी एक सिंगल टाइम में, किसी एक सिंगल टाइम पीरियड की बात कर रखी है और कहीं पे स्पीड का रेशो दे रखा हो तो वही डिस्टेंस का रेशो होता है, और अगर डिस्टेंस का रेशो दे रखा है तो वही स्पीड का रेशो भी हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? देखो मैं कह दूं कि भाई एक घंटे में उसने डिस्टेंस का रेशो दे रखा था कि x प्लस वाई के साथ जाता है तो तीन दूरी जा रहा है और x माइनस वाई के साथ जाता है तो एक दूरी जा रहा है, पर x माइनस वाई इस स्पीड से आ रहा है तो एक दूरी जितने समय में तय करी, मैं मान लेता हूँ एक किलोमीटर ही है, ये भी किलोमीटर में है, तो इसने एक किलोमीटर एक घंटे में तय करा तो यहाँ भी एक घंटे में तय करा, तो कहीं ना कहीं स्पीड का रेशो भी तो यही बन गया थ्री रेशो वन। भाई इसकी स्पीड आ गई, इसकी स्पीड ये, इसीलिए डायरेक्ट डिस्टेंस से हम स्पीड का रेशो निकाल पाए। और यहाँ से मैंने आपको एक बात और भी समझाई थी, अगर मैं डायरेक्ट एक्स चाहूँ यहाँ से तो एक्स क्या होगा, तीन और एक चार, और अगर मैं यहाँ से वाई की वैल्यू चाहूँ तो वाई क्या होगा, तीन में से एक गया दो, इन दोनों का रेशो निकाला तो आ गया टू रेशो वन। क्या रेशो निकल कर आया मेरे भाई, टू रेशो वन। तो यहाँ से मुझे पता लग चुका है अगर पानी की चाल एक है तो इस व्यक्ति की चाल दो है, पर पानी की चाल तो ढाई है, पानी से दो गुना चाल है इस व्यक्ति की, तो ढाई से दो गुना पाँच किलोमीटर प्रति घंटा इस व्यक्ति की चाल है। अब क्वेश्चन चाह रहा है कि how many distance he will cover in four hour against the current, यानी कि पानी की विपरीत दिशा में, पानी की विपरीत दिशा में स्पीड क्या हो जाएगी मेरे भाई, एक्स माइनस वाई, यानी पाँच में से ढाई गया तो टू पॉइंट फाइव की रफ्तार से चार घंटे में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, तो टू पॉइंट फाइव इंटू चार यानी दस किलोमीटर की दूरी को वह तय करने वाला है। यह क्या जाएगा हमारा आंसर, ये क्या जाएगा मेरे भाई हमारा आंसर, ठीक है। लीजिए अगला क्वेश्चन पोल लगा देते हैं, बताइए। ऐसे नहीं यार, ये जुकाम का सिस्टम बहुत गंदा है यार। आ जाओ, बताओ बताओ, ऑप्शन बिल्कुल सही लगा रखा है ना मैंने, एक बार चेक करने का।
लीजिए क्वेश्चन क्या है, कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि उसने क्या करा कि एक माइक्रोवेव को bought a microwave oven and paid ten percent less than original price, तो दस प्रतिशत कम यानी दस परसेंट एक बटे दस यानी दस की चीज़ को नौ रुपये में सामने वाले को बेचा, ठीक है। और उसके बाद, उसके बाद जब बेचने लगा, ठीक है, जब खुद खरीदा तो दस की चीज़ नौ में खरीद ली, पर जब बेचने लगा तो तीस परसेंट प्रॉफिट पर बेचा। जब बेचने लगा तो तीस परसेंट प्रॉफिट यानी तीन बटे दस यानी दस की चीज़ तेरह में बेच दी। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई सौ और इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा एक सौ सत्रह। देखो nine three twenty seven seven two नौ और दो ग्यारह। तो यहाँ से आपको पता लगा कि अगर कोई चीज़ सौ रुपये में उसने खरीदी तो ओवरऑल इन द एंड एक सौ सत्रह में बेची, तो फायदा कितने का होगा, सत्रह रुपये, सत्रह रुपये यानी सत्रह प्रतिशत, क्योंकि सौ रुपये पे सत्रह का फायदा यानी सत्रह प्रतिशत। और यही हमारा क्या आ जाएगा आंसर, यही क्या आ जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। आपका जो काम हो जाएगा क्या भैया, तुम्हें नहीं होना चाहिए, ठीक है मेरे भाई। आज की क्लास ना क्वेश्चन तो है, मैं पहले इसमें रूम में यार सफाई कराऊँ सबसे पहले। आज मुझे टाइम मिल ही नहीं पाता, पाँच पाँच घंटे लगातार क्लास। आज मैं इसको नहीं तो मैं ज़रूर बीमार हो जाऊँगा। आज की इतनी क्लास बहुत है यार, मैं इसके लिए सॉरी चाहूँगा, बट मैं समझ गया, मैं क्योंकि बाहर रहता हूँ तो मुझे जुकाम नहीं होता है। क्या है, कमरा बंद है, साउंड प्रूफिंग लग रही है, इसमें क्या हो गया कि कुछ दिनों से ना सफाई नहीं हुई है मुझे लग रहा है। अभी पहले इसमें सफाई कराऊँ यार, बाय। ओके, तो देखो यार एक चीज़ और छोटी सी सुन लो कि अनअकैडमी की ऐप पर अगर अभी आप बैठे हो तो अभी जाकर मेरी पुरानी क्लासेस को पढ़ सकते हो। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। आप क्या करोगे, राहुल देसवाल सर्च करोगे अनअकैडमी के ऐप पे मेरी प्रोफाइल मिलेगी, क्लिक करना, एक इस तरह से पेज ओपन होगा, उसमें ऊपर फॉलो करना, नीचे आओगे तो स्पेशल क्लास के सामने सी ऑल पे क्लिक करोगे और इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा पूरा पूरा। और इस पूरे पेज में आप राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करोगे। क्या यूज़ करोगे मेरे भाई, राहुल हंड्रेड कोड, और इन सभी क्लासेस को आसानी से पढ़ पाओगे, ठीक है। साथ में किसी भी क्लास पे क्लिक करने के बाद अगर नोटिफाई मी का ऑप्शन है तो नोटिफाई मी भी कर लेना। किसी भी क्लास पे क्लिक करने के बाद नोटिफाई मी का ऑप्शन है तो मेरे भाई नोटिफाई मी भी कर लेना, ठीक है, ओके। उसी के साथ साथ कुछ कोर्सेज भी निकले हुए हैं। अच्छा, मेरी क्लासेस की टाइमिंग है सुबह नौ और रात में नौ यूट्यूब पर। राहुल देसवाल सर्च कर लेना दोनों जगह, राहुल देसवाल दोनों जगह सर्च कर लेना। अब देखिए एक बात और, रोज सुबह नौ बजे अनअकैडमी ऐप पे मैथ्स की महामैराथन होती है। लिंक कहाँ पड़ा है डिस्क्रिप्शन में, लिंक यहाँ तो डिस्क्रिप्शन क्या हो तो यूट्यूब पर पड़ा रहता है, ठीक है। कुछ बैचेस आ रखे हैं आप सभी के लिए, जैसे ये तो रेलवे में निकला है, राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करो, आप कोर्स ले सकते हो, ठीक है। आप किसी भी बैच पर क्लिक करना रेलवे वाले में, और इस मतलब कि किसी राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करते ही इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। ये बैच सिर्फ तीन महीने के लिए ज्वाइन करना आप, पंद्रह सौ फीस लग पाएगी और इसमें आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। उसके बाद रेल अगर एसएससी के बैच सभी ये पढ़ने आपको, तो आप इसमें राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करें, किसी भी बैच पे क्लिक करो, एक साल का लेना, यहाँ पे एक साल में ही सब कुछ क्लियर हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा, आपका आधा अधूरा रह जाएगा। और इन सभी बैचों को पढ़ लेना, ओके। और ये पूरी लिस्ट ही दे रखी है कि भाई अगर आईटी का भी तैयारी करनी किसी भाई दोस्त को तुम्हारे को, तो इस प्राइस को राहुल हंड्रेड कोड यूज़ करके इसमें करवा सकते हो कन्वर्ट, ठीक है, वो भी खुश। जैसे गेट की तैयारी करने प्राइस ये तो ये हो जाएगा इसी तरह से, ठीक है, ओके मेरे भाई। तो राहुल हंड्रेड कोड को कॉपी में लिख लीजिए। और जय हिंद, जय भारत, और मिलेंगे कल। पहले तो आज रात में नौ बजे मिलेंगे, तो नौ बजे मेरे भाई करेक्ट आ जाया करो। आजकल मैं पूरे पूरे पचास पचास रात में क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है, तो रात में नौ बजे करेक्ट आ जाया करो, ओके बाय।